हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे previous year problem from shell model. तो ये शुरू करते हैं। फर्स्ट प्रॉब्लम है GATE 2024 से। उसमें पूछा गया according to the shell model the absolute value of the difference in magnetic moment oxygen और नाइट्रोजन का उन्होंने पूछा गया है। In the unit of nuclear magneton is A by three और ए का वैल्यू क्या होगा वो आपसे पूछा गया, ठीक है। तो देखिए ऑक्सीजन अगर की अगर बात करें तो यहाँ पे ओड जो टर्म बन रही है वो क्या बन रही है आपकी, न्यूट्रॉन की बन रही है। यहाँ पे न्यूट्रॉन जो फील्ड होंगे वो क्या होंगे, सेवन होंगे। अगर आप बात करें इन केस ऑफ नाइट्रोजन तो यहाँ पे जो ओड नंबर बन रहा है वो आपका बन रहा है प्रोटॉन का। तो ओड यहाँ पे क्या है, प्रोटॉन है, और ये वैल्यू भी क्या है आपकी सेवन ही है। दोनों केस में ये वैल्यू क्या है आपकी सेवन ही फिल करे, तो दोनों की फिलिंग सेम होगी, बस एक में न्यूट्रॉन फिल होंगे, दूसरे में क्या हो प्रोटॉन होंगे। तो देखिए दोनों का कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, one over two two one P three by two four one P one by two one, ठीक है, यहाँ तक आ गया। अब यहाँ पे देखिए कि आपके पास यहाँ तक हो गए सिक्स और यहाँ बन गया आपका सेवन। तो यहाँ जे की जो वैल्यू होगी, दोनों ही केसेस के लिए जे की जो वैल्यू हमारे पास आई है वो हाफ आई है, और अगर एल की वैल्यू देखें तो वो हमारे पास आई है वन। तो यहाँ से जे को अगर देखें तो जे हमारा क्या आ रहा है, एल माइनस हाफ के इक्वल आ रहा है, ठीक है। और एल माइनस हाफ के लिए अगर केस आपका होता है प्रोटॉन का, तो जो मैग्नेटॉन आपका जो मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू होती है वो इक्वल टू होती है in case of proton J minus two point two nine J by J plus one के इक्वल। ये वैल्यू अगर हम कैलकुलेट करें तो ये वैल्यू आपकी आ जाएगी जे की वैल्यू वन बाई टू यानी पॉइंट फाइव और माइनस टू पॉइंट टू नाइन यहाँ आ जाएगा into one by two divided by three by two, ये कैंसिल हो गया। This value will be equal to minus zero point two six three three, ठीक है। अगर केस है प्रो न्यूट्रॉन का, जो कि आपका नाइट्रोजन के केस में है, सॉरी जो कि ऑक्सीजन के केस में है, न्यूट्रॉन आपने फिल की है, तो यहाँ पे जो म्यू की वैल्यू होगी वो आपकी इक्वल टू होती है one point nine one J by J plus one के इक्वल। यहाँ पे जे की वैल्यू अगर रखें one point nine one one by two divided by three by two, तो ये वैल्यू आपकी आती है zero point six three six six, ठीक है। आपसे पूछा गया डिफरेंस, तो दोनों का डिफरेंस अगर करें फॉर ये आपका हो गया magnetic moment for neutron minus magnetic moment for proton, तो ये आ जाएगा zero point six three six six minus minus zero point two six three three, ये वैल्यू आपकी आती है equal to zero point eight nine nine nine, ठीक है। आपसे पूछा गया in term of A by three, तो इसको ए बाई थ्री की टर्म में लेके जाएं तो ये आ जाता है two point seven over three. तो ए की जो वैल्यू होगी यहाँ पे क्या होगी, टू पॉइंट सेवन होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था वो आया था CSIR NET दिसंबर 2023 में Shell Model से। यहाँ पे आपसे पूछा गया है in a shell model description neglecting Coulomb effect which of the following statement for the energy and spin parity is correct for the first excited state. ठीक है, यहाँ पे क्या बोला गया, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए उसने बोला है और तीन आइसोबार यहाँ पे दे दिए। ठीक है, तो क्या क्या दे दिए हैं, बोरोन फाइव ट्वेल्व, कार्बन और नाइट्रोजन सेवन ट्वेल्व। यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन अगर देखें तो यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोटॉन फाइव है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन सेवन है, यहाँ पे सिक्स सिक्स है और यहाँ पे आपके हैं number of proton seven, number of neutron जो है फाइव है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो केस है this is odd odd nuclei case. ठीक है, ये जो केस है वो आपका even even nuclei case है। ये जो केस है आपका again odd odd nuclei case है। ठीक है, अब इवन इवन न्यूक्लियाई के केस में जो ग्राउंड स्टेट की पैरिटी होती है वो जीरो प्लस होती है अकॉर्डिंग टू Shell Model, और फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की पैरिटी Shell Model नहीं बताता है, वो बताता है कलेक्टिव मॉडल जो आपकी टू प्लस होती है। ठीक है, तो इसकी तो ये होगी। अब यहाँ पे यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे नंबर ऑफ प्रोटॉन, इसके प्रोटॉन और इसके न्यूट्रॉन इक्वल है, इसके न्यूट्रॉन और इसके प्रोटॉन क्या है, इक्वल है। तो जो आपका B five twelve and N seven twelve, ये कैसे न्यूक्लियाई हैं, दीज आर मिरर न्यूक्लियाई. ठीक है, ये मिरर न्यूक्लियाई हैं। तो मिरर न्यूक्लियाई होने की वजह से इनकी जो ग्राउंड स्टेट होगी, state of ground state and first excited state की स्पिन पैरिटी क्या होगी, सेम होगी। स्पिन पैरिटी क्या होगी इन केस की, सेम होगी। ठीक है, क्यों होगी, क्योंकि दोनों क्या है, मिरर न्यूक्लियाई हैं, तो इस वजह से आपका जो इनकी दोनों की सेम होगी, इसकी डिफरेंट होगी, तो इस वजह से आपका जो ऑप्शन डी है ये यहाँ पे क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, ये आपका है CSIR June 2020 में the magnetic moment of a proton neutron इस तरीके से आपको बता रखा है। आपसे पूछा गया the value of magnetic moment of the mirror nuclei, ये एफ नाइन और नियॉन टेन के लिए आपको बोला गया है। तो दोनों ही केस में अगर आप बात करें फिलिंग की तो फ्लोरीन नाइन और आपका इसमें जो फिल होंगे वो ओड जो वैल्यू है यहाँ पे वो प्रोटॉन की है, और in case of neon ten यहाँ पे ओड जो है आपके वो न्यूट्रॉन है। फिल आपने नाइन ही करने हैं दोनों में, तो नाइन को फिल करें वो आपका आ जाता है one S half two, one P three by two और four, one P one by two two, one D one one D five by two one. ठीक है, यहाँ पे भी सेम आएगा, one S half two, one P three by two four, one P One by two two, one d five by two one, ठीक है। यहाँ पे तो ठीक है कि ये जो वैल्यू है यहाँ से जे की वैल्यू हमारी फाइव बाई टू निकल के आती है और एल की वैल्यू हमारी क्या निकल के आती है, टू निकल के आती है। और यहाँ से आप कह सकते हैं जे जो हमारा है वो एल प्लस हाफ के इक्वल है इन केस ऑफ न्यून। और जो हमारी फीलिंग हुई है वो हुई है फोर न्यूट्रॉन, तो म्यू की जो वैल्यू आ जाती है यहाँ पे फोर एल प्लस हाफ वो one minus one point nine one mu N आती है, ठीक है। ये तो निकल गई हमारे पास। बट मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि जो फ्लोरीन होता है वो एक्सेप्शनल केस होता है, उसमें जो एनर्जी फिलिंग होती है वो इस तरीके से ना होके कैसे होती है, ये वाला प्रोटॉन जो आपका फिल होता है वो यहाँ पे नहीं होता, नेक्स्ट स्टेट में होता है, क्योंकि जो one d five by two है और टू एस हाफ जो है इससे जो नेक्स्ट स्टेट आएगी वो नियरली, उनकी जो एनर्जी नियरली इक्वल है। तो क्या होता है कि ये जो आपका प्रोटॉन है वो नेक्स्ट स्टेट में फिल होता है, उसकी एनर्जी लो होती है इस केस में और इसकी एनर्जी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन होगा वो इस तरीके से होगा, one s half two, one p three by two four, one p one by two two and two s half one. तो यहाँ से आपके पास जो है जे की वैल्यू आती है हाफ, एल की वैल्यू आती है ज़ीरो। तो आप यहाँ पे कह सकते हैं दैट अगेन जे जो होगा वो क्या होगा, एल प्लस हाफ के इक्वल होगा। In case of proton if J is equal to L plus half then mu is equal to क्या होता है, J plus two point two nine. तो ये वैल्यू आ जाएगी one by two plus two, one by two J की वैल्यू है टू पॉइंट टू नाइन, तो ये आ जाएगी आपकी टू पॉइंट सेवन नाइन। तो राइट ऑप्शन जो आपका नियर बाय अबाउट आपको बतानी है वैल्यू, तो एक वैल्यू आपकी आई है two point seven nine and another one is minus one point nine one. तो ऑप्शन डी यहाँ पे नियरली मैच कर रहा है, ऑप्शन डी यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है द स्पिन, ये पूछा गया CSIR NET दिसंबर 2017 में स्पिन पैरिटी पूछी गई ground and first excited state for nickel. और निकल में जो फीलिंग है ये जो प्रो, प्रोटॉन है वो 28 है और जो न्यूट्रॉन यहाँ पे होंगे वो 25 होंगे, तो 25 आपने फिल करना है। अब हमें पता है कि जो कंप्लीट सेल होता है हमारा वो 20 तक तो कंप्लीट सेल होता है, आफ्टर 20 जो फिलिंग होती है वो कहाँ होती है, वन एफ आपका सेवन बाई टू में eight and two p three by two में वन। ये तो आपकी आ गई फोर ग्राउंड स्टेट, और ग्राउंड स्टेट के लिए जे की वैल्यू आ गई थ्री बाई टू और पी क्योंकि वन होता है तो minus one raise to power one यानी कि ओड पैरिटी आ गई, यानी थ्री बाई टू नेगेटिव, ठीक है। और अगर आप फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की बात करें तो in case of first excited state जो आपकी ये टर्म है वो नेक्स्ट में चली जाएगी जो कि होगी one f five by two. तो आपका जो नेक्स्ट फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए अगर कॉन्फ़िगरेशन लिखे तो ट्वेंटी तक filling one f seven by two eight, यहाँ आ जाएगा two p three by two minus one और यहाँ पे आ जाएगा आपका one f five by two वन। तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए ये है आपका, और यहाँ पे जे की वैल्यू है फाइव बाई टू और minus one raise to power जो एफ के लिए थ्री होता है तो ये आ जाएगा फाइव बाई टू नेगेटिव। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो कि पूछा गया है CSIR NET June 2016 में according to the shell model nuclear magnetic moment उन्होंने पूछा है ऑफ एल्यूमिनियम थर्टीन का। तो यहाँ पे थर्टीन को फिल करें, यहाँ पे प्रोटॉन आपको दे रखे हैं थर्टीन, इसको फिल करेंगे तो one S half two, two P sorry one P three by two four, one P one by two six हो गए यहाँ तक, one P one by two two हो गए, यहाँ तक हो गए eight, one D five by two six, तो यहाँ तक हो गए आपके फोर्टीन। तो यहाँ पे आ जाएंगे फाइव, है ना, one D five by two में कितने आ जाएंगे फाइव, फोर, यहाँ थर्टीन हो गए देखना, सिक्स टू एट और फाइव, यहाँ पे फिलिंग होगी थर्टीन तक। तो आपकी जो जे की वैल्यू है वो क्या है आपकी फाइव बाई टू, एल की वैल्यू है वो टू है, तो आप लिख सकते हैं J is equal to L plus half के इक्वल है। तो इस केस में अगर प्रोटॉन के केस में J is equal to L plus half है तो म्यू की वैल्यू आपकी होती है J plus two point two nine के इक्वल। यहाँ जे की वैल्यू पुट कर दीजिए five by two plus two point two nine, तो this value will be equal to क्या आ जाएगा two point five plus two point two nine equal to four point seven nine mu N. ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है इलेक्ट्रिक क्वाड्रपोल मोमेंट, और ये भी एल्यूमिनियम के लिए ही पूछा गया है। तो ऊपर हमने सब कुछ निकाल लिया, एल्यूमिनियम के केस में जे की जो वैल्यू हमारी आती है वो आती है एल प्लस हाफ, और हमारा जो जे की वैल्यू होती है वो इक्वल टू होती है आपकी फाइव बाई टू के लिए। ये अभी अभी हमने निकाला, जे की वैल्यू क्या आती है five by two for aluminium proton के लिए। तो आपने निकालना है सीधा क्वाड्रपोल मोमेंट जो कि इक्वल होता है minus three by five two J minus one over two J plus two, और यहाँ पे होता है R C square, R C square, R C की वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पे three by five into two J कितना है आपका फाइव है, five minus one four, five plus two हो जाएगा सेवन, इंटू में ये आ जाएगा one point two square into twenty seven raise to power two by three. अगर आप इसको कैलकुलेट करते हैं then this value will equal to four point four into ten raise power minus thirty metre square. Barn में पूछा है तो बार्न में जीरो पॉइंट जीरो फोर बार्न आपकी ये वैल्यू आ जाएगी। ऑप्शन ए यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन जून two thousand twenty two thousand fifteen में पूछा गया है। इसमें से पूछा गया है कि ऐसे दो न्यूक्लियाई बताओ जिनके पास मैजिक नंबर हो प्रोटॉन न्यूट्रॉन का। तो मैजिक नंबर हमारे होते हैं two four sorry two eight और next magic number is twenty twenty eight and fifty eighty two. इस तरीके से हमारे मैजिक नंबर होते हैं। अब आपने देखना है कि इनमें से कौन से दो न्यूक्लियाई ऐसे हैं जिनके पास मैजिक नंबर है, तो वो ऑप्शन ए करेक्ट होगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रोटॉन भी दो है, न्यूट्रॉन भी दो है। अगर आप ऑक्सीजन की बात करें, इन केस ऑफ ऑक्सीजन यहाँ प्रोटॉन एट है और न्यूट्रॉन भी क्या है, एट है, तो डबली मैजिक नंबर इन दोनों के पास है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होगा। यहाँ पे देखिए इसकी जो है ग्राउंड स्टेट की आपसे न्यूक्लियर स्पिन पैरिटी पूछी गई है, तो देखिए ये कैसा न्यूक्लियर है, प्रोटॉन यहाँ पे ट्वेंटी है, न्यूट्रॉन यहाँ पे ट्वेंटी है, ये इवन इवन न्यूक्लियाई का केस हो गया है ना। In case of even even nuclei ground state की पैरिटी क्या होती है, zero positive according to the shell model. तो ऑप्शन ए यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कार्बन सिक्स थर्टीन के लिए ग्राउंड स्टेट के लिए स्पिन पैरिटी पूछी गई है। तो कार्बन सिक्स थर्टीन में जो आपके न्यूट्रॉन है वो कितने हैं, सेवन। सेवन फीलिंग क्या होगी, one S half two one P three by two four and one P one by two one, ये सेवन फीलिंग होगी। तो यहाँ पे देखिए जे की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन बाई टू आ जाएगी, और पैरिटी क्या आ जाएगी आपकी one by two minus one raise to power P के लिए वन, तो ये आ जाएगी वन बाई टू नेगेटिव। तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट में आपसे पूछा गया ऑक्सीजन एट और ऑक्सीजन सा, स, आ, दोनों ही फिफ्टीन और सेवनटीन के लिए पूछा गया है। तो यहाँ पे इन दिस केस जो आपके पास नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है वो सेवन है और इस केस में नंबर ऑफ जो न्यूट्रॉन है वो नाइन है, तो सेवन और नाइन की फिलिंग करते हैं। इसके लिए कॉन्फ़िगरेशन हो गया one S half two one P three by two four one P one by two one. इसके लिए कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा one S half two one P three by two four and one P one by two two और one D five by two one. तो यहाँ पे जे पी की वैल्यू अगर देखें तो जे पी की वैल्यू आ गई वन बाई टू और minus one raised power P के लिए वन। यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी फाइव बाई टू और minus one raise to power D के लिए क्या होगा आपका एस पी डी टू। तो ये आपकी वैल्यू आ जाती है one by two negative and five by two positive. तो आपका इस तरीके से ऑप्शन जो है बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, हाँ ऑप्शन बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है हमारा, ये पूछा गया है गेट फिफ्टीन से। तो देखिए गेट फिफ्टीन में उन्होंने कहा कि अगर न्यूक्लियर Shell Model में ये टर्म ऐड कर दें, जो कि हमने ऐड की थी सारे मैजिक नंबर को एक्सप्लेन करने के लिए, तो कुछ चेंज नहीं किया उसने, वो पोटेंशियल डिफाइन किया है। आपने बताना skin spin parity for the carbon thirteen, तो वो सेम वही बात है। देखिए कार्बन थर्टीन के केस में आपके पास ओड नंबर क्या है, न्यूट्रॉन का ओड नंबर है जो कि क्या है सेवन है। तो सेवन की फीलिंग क्या होगी, one S half two one P three by two four and one P one by two one. तो यहाँ पे जे की जो वैल्यू आ जाएगी स्पिन पैरिटी वन बाय टू और minus one is power one, यानी वन बाय टू नेगेटिव आ जाएगी, ठीक है, माइनस वन आ जाएगी।
माइनस आ जाएगी। तो यहाँ देखिए ये तो स्पिन पैरिटी आ गई, इससे भी ऑप्शन आपका सोल्व हो रहा है, बट आपको जो आइसोस्पिन वो भी पता होना चाहिए। जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं वो डबलेट बनाते हैं और दोनों की स्पिन क्या होती है, हाफ होती है। इसमें से प्रोटॉन की जो आइसोस्पिन होती है आई थ्री कंपोनेंट वो प्लस हाफ होता है और जो न्यूट्रॉन का आई थ्री कंपोनेंट होता है वो माइनस हाफ होता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन ए यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि GATE 2022 में पूछा गया है, उसमें पूछा गया है कि अगर आप पोटेंशियल को क्यूबिक बॉक्स का पोटेंशियल मान ले तो फर्स्ट फोर मैजिक नंबर क्या होंगे। तो क्यूबिक बॉक्स के पोटेंशियल के अकॉर्डिंग आपकी जो एनर्जी होती है वो क्या होती है, N square pi square H cut square over two M A square के इक्वल होती है, जहाँ पे एन स्क्वायर जो होता है वो N X square plus N Y square plus N Z square के इक्वल होता है। तो यहाँ पे देखते हैं कि एन एक्स, एन वाई और एन जेड की क्या पॉसिबल वैल्यू, कितनी डीजनरेसी इनकी है और कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन या फिर न्यूट्रॉन फिल होंगे और यहाँ पे मैजिक नंबर क्या निकल के आता है। तो फर्स्ट पॉसिबल वैल्यू है वन वन वन, इसकी डीजनरेसी वन है, नंबर ऑफ प्रोटॉन फिल होंगे क्योंकि, अ, क्या है वो फर्मियंस है, स्पिन हाफ पार्टिकल है, तो एक लेवल में दो ही फिल हो सकते हैं, तो दो फिल हुए और मैजिक नंबर निकल के आए यहाँ से दो। ठीक है, नेक्स्ट जो स्टेट हो सकती है वो वन टू वन या टू वन वन या वन वन टू, तो इसकी डीजनरेसी क्या है, थ्री है और एक स्टेट में दो फिल हो सकते हैं तो टोटल फिल हो गए सिक्स और मैजिक नंबर दोनों को ऐड करके यहाँ से निकल के आया एट। नेक्स्ट जो स्टेट होगी वो हो सकती है आपकी टू टू वन, इसकी डीजनरेसी भी थ्री है, टू टू वन या वन टू टू या आपकी हो सकती है कौन सी रहेगी टू वन टू, तो इसकी डीजनरेसी भी थ्री है और एक स्टेट में दो फिल हो सकते हैं तो सिक्स यहाँ फिल हो गए, तो सिक्स फिल होने से यहाँ पे जो आपका मैजिक नंबर बनेगा टू एट सिक्स फोर्टीन। ठीक है, next magic number is fourteen. Next जो स्टेट होगी वो वन वन थ्री या वन थ्री वन या वन, थ्री वन वन होगी, इसकी डीजनरेसी भी थ्री है, यहाँ पे भी प्रोटॉन न्यूट्रॉन छः फिल हो सकते हैं, तो नेक्स्ट मैजिक नंबर होगा आपका ट्वेंटी। इस तरीके से ऑप्शन सी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Thank you.